Hello students, ये आपका एमसीसी का शेड्यूल है। अगर इस शेड्यूल के अकॉर्डिंग देखें तो आपकी जो चॉइस फिलिंग और चॉइस लॉकिंग है वो कल ख़त्म हो चुकी है। थर्ड और फोर्थ नवंबर को जो एमसीसी है वो आपका सीट अलॉटमेंट का प्रोसेस अपना कंप्लीट करेगा और फिफ्थ ऑफ द नवंबर को आपका जो सीट अलॉटमेंट का रिजल्ट है वो सामने आ जाएगा, जिसमें आपको फर्स्ट राउंड का कट ऑफ भी हम कह सकते हैं आपको मालूम चल जाएगा। अब यहाँ पे बात करें कि फिफ्थ नवंबर को, फिफ्थ नवंबर को अब या फिर दो चीज़ें होंगी, या तो आपको कॉलेज का अलॉटमेंट मिला होगा या फिर आपको कॉलेज का अलॉटमेंट नहीं मिला होगा। तो यहाँ पे आपके पास दो चॉइस रहती हैं, जैसे कि एमसीसी ने पूरा काउंसलिंग स्कीम रिलीज़ किया है, मैं उसमें आपको देख के यहाँ पे बता देता हूँ। तो स्टूडेंट्स, ये आपकी यहाँ पे काउंसलिंग स्कीम है। ये काउंसलिंग स्कीम में अगर मैं आपसे बात करूँ तो इसमें अगर आपको फर्स्ट राउंड में कॉलेज अलॉट हो जाता है और आपको लगता है कि इस मार्क रेंज पे आपको अच्छा कॉलेज अलॉट हो सकता है अगर आप स्टेट काउंसलिंग में जाएंगे, तो यहाँ पे राउंड वन में आपको एक फ्री एग्जिट का ऑप्शन मिलता है, जिस फ्री एग्जिट में आपकी जो सिक्योरिटी फीस है वो आपको रिफंड कर दी जाएगी। ओके, अगर हम आपसे बात करें कि राउंड सेकंड में, तो राउंड सेकंड में आपको फ्री एग्जिट नहीं मिलता है, जो आपकी सिक्योरिटी फीस है वो आपकी रिफंड नहीं होगी अगर आपको सीट यहाँ पे अलॉट कर दी जाती है। सेकंड थिंग, यहाँ पे एक चीज़ आप ज़रूर नोट कीजिएगा कि जो आपके कॉलेजेस है, मान लीजिए अगर आपको राउंड वन में कॉलेज कोई भी अलॉट नहीं होता है तो आपके पास मौका होगा कि आप राउंड टू जब स्टार्ट होगा तब आप वापस फ्रेश चॉइस फिलिंग कर सकते हैं, चॉइस लॉकिंग कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए आपको दोबारा रजिस्ट्रेशन करने की कोई भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो इस चीज़ को आप लोग ज़रूर देखिएगा। मान लीजिए किसी स्टूडेंट्स को लगता है कि उसको अगर उसके स्टेट में अच्छा कॉलेज मिल सकता है और स्टेट की काउंसलिंग भी कई स्टेट्स की स्टार्ट हो चुकी है, तो आप यहाँ पे या तो सीट, एक ऑप्शन मिलता है सीट अपग्रेडेशन का, आप सीट को अपग्रेडेशन में डाल सकते हैं। लेकिन अगर आप सीट एग्जिट करके स्टेट काउंसलिंग के द्वारा सीट लेना चाहें किसी अच्छे मेडिकल कॉलेज में, तो आप यहाँ पे ले सकते हैं। तो ये छोटा सा पॉइंट था जो मैं आपके साथ यहाँ पे बताना चाहता था। आप अपना पूरा नोटिस नोटिफिकेशन देख लीजिएगा, जो आपको कॉलेज मिले आप उस कॉलेज को देख लीजिएगा, बिकॉज इस साल कट ऑफ तो आपको मालूम चल ही जाएगा कि फिफ्थ ऑफ द नवंबर को क्या कट ऑफ इस साल रहने वाला है। Thank you.